हेलो एवरीबड़ी कैसे हैं आप गाईस आज मैं आपको दुनिया की सबसे बड़ी मकडी के बारे में बताऊंगा जिन में से कुछ लुप्ट हो गई हैं और कुछ अभी भी जिन्दा हैं और इनकी जैसरियां आपने सायाधी कभी देखी होगी इस लिष्ट पे फिफ्ट नंबर पे आता है मौंगोल अडचन ये दुनिया में खोजी गई आज भी सबसे बड़ी मकडी है जो डैनसौर के जुडासिक पिरियेड में रहा करती थी जिसके एक अंकाल कुछी साल पहले विग्यानिकों को जवाला मुखी के अंदर दिखे थे सबसे खास बात इसके बाल है जो इसको सिकार करने के समय चुपा देते हैं और जब भी कोई जानवर इसके पास से गुजरता है तो इसको अपना सिकार बना लेती है सो अब चलते हैं अपने नेश्ट की तरस सो इस लिष्ट पे थर्ड नमर पे आता है ट्रैप्ड और स्पाइडर ये मकडियों के पढ़ जाती की सबसे बड़ी जिन्दा मकडी है ये जमीन के अंदर अपना घर बना के रहती है और ये मकडी लगबक 33 साल तक जिन्दा रह सकती है और सायदी ये कभी अपने बिल से बाहर आती हो कभी कवाडी ये मकडी अपना घर समुन्दर के पास बनाती है ताकि ये मुचलियों को अपना सिकार बना सके ये अपने सिकार के दूरी का पता वाइविलेशन से लगा लेती है और जब कोई सिकार इसके पास आता है तो ये उसको मिंटों में खतम कर देती है तो अब चलते हैं अपने नेश्ट की तरफ इस लिष्ट पे सेकी नमबर पे आता है वंडरिंग स्पाइडर अमेरिका में पाए जाने वाली ये मकडी अपने गुसे लेचर के लिए जानी जाती है जिसकी लंबाई लगबग 5.9 इंच होती है जो ज़्यादा तर केलो के पेड़ में रहती है इसलिए इसका ज़्यादा तर सिकार खेतों में काम करने वाले लोग होते है जिसका एक डंक इंसान की जान भी ले सकता है जब ये काटती है तो उस जगह पे बहुत तेज दर्द और सांस दिले में बहुत दिकत होती है ऐसे इसके जहर को कई दवाई बनाने के काम में लिया जाता है तो आप चलते हैं अपने नेश्ट की तरफ तो इस लिश्ट पर फर्स नंबर पे आता है केमल स्पाइडर ये मकड़ी ज़्यादा तर रगिस्तानी इलाखों में पाए जाती है जिसको स्कॉर्पियन स्पैडर के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि ये मकड़ी के अलावा स्कॉर्पियन परिवार के साथ भी बिलॉंग करती है जो देखने में एक जैसे लगते हैं ये मकड़ी काफी तेज दोड़ सकती है जो उट को भी मार सकती है यहां तक कि इंसान को भी मार सकती है सो उमिट करता हूँ आपको बड़ पसंद दे होगी थैंक्स पर वाशिंग और गुड़ बाई